पानी में घोल के पी लें ये जेल। घिस चुकी हड्डियों में चिकनाई भरने से दूर होगा जोड़ों का दर्द। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, osteoarthritis और ऑस्टियोपोरोसिस दोनों ही बीमारियों में हड्डियों को सबसे ज़्यादा नुकसान होता है। हाई यूरिक एसिड के कारण क्रिस्टल बनते हैं और ये जॉइंट्स के गैप में जमा हो जाते हैं। इससे जोड़ों का नेचुरल ग्रीस खत्म हो जाता है और हड्डियां घिसने लगती हैं। अगर आपके घुटने से कट कट की आवाज़ आती है या चरचराहट रहती है तो समझ लें आपके जोड़ों के लिगामेंट्स खत्म हो रहे हैं। ऐसे में एक खास जेल बस पानी में रोज घोल कर पीने से आपके जोड़ों का दर्द भी कम होगा और हड्डियों का घिसना भी रुक जाएगा। ये जेल एक ल्यूब्रिकेंट का काम करता है और इससे केवल हड्डियों को ही नहीं, कई और बीमारियों में फायदा मिलता है। ये जेल है जिलेटिन। जिलेटिन दो तरह का होता है, एक एनिमल जिलेटिन होता है, दूसरा वेजिटेरियन जिलेटिन। वेजिटेरियन जिलेटिन को अलग-अलग नाम से जाना जाता है, दोनों के ही फायदे समान हैं। बात करते हैं जिलेटिन किस तरह से जोड़ों के दर्द में फायदेमंद होता है। एक वेबसाइट पर प्रकाशित शोध के अनुसार जिलेटिन में पाया जाने वाला कोलेजन osteoarthritis और ऑस्टियोपोरोसिस जैसी हड्डियों की बीमारियों में इलाज में मददगार होता है। जिलेटिन में लाइसिन नामक अमीनो एसिड होता है जो हड्डियों में कैल्शियम और अवशोषण को बढ़ाने का काम करता है और हड्डियों के घिसाव को रोककर उनमें ग्रीस की तरह काम करता है। कितना जिलेटिन लेना चाहिए? जोड़ों के दर्द के पूरे कोर्स के लिए आपको लगभग 150 ग्राम पशु जिलेटिन की आवश्यकता होगी। शाम को दो चम्मच जिलेटिन लगभग 5 ग्राम को आधा कप ठंडे पानी में भिगो दें। अगले दिन सुबह खाली पेट इसे ले लें। बात करते हैं इसे कैसे खाएं। जिलेटिन को लगभग किसी भी चीज़ में जोड़ा जा सकता है, चाहे वह शोरबा हो या स्मूदी। आप जिलेटिन को सूप, ग्रेवी, स्टू, हर्बल चाय, कॉफ़ी, अपनी पसंद की किसी भी चीज़ में मिला सकते हैं। बात करते हैं कि कौन सा जिलेटिन सबसे अच्छा होता है। आंत के स्वास्थ्य में सुधार के लिए संपूर्ण प्रोटीन जिलेटिन बेहतर है। यह आंतों के माध्यम से तरल पदार्थ ले जाने में मदद करता है और पाचन तंत्र की परत को सुखदायक और सुरक्षात्मक परत के रूप में भी कोट कर सकता है। बात करते हैं जिलेटिन के क्या-क्या फायदे हैं। मछली से प्राप्त जिलेटिन में omega three poly unsaturated fatty acid होता है। यह कई समस्याओं के साथ-साथ इंसुलिन की सक्रियता को बढ़ाकर टाइप टू डायबिटीज को नियंत्रित करने में कुछ हद तक फायदेमंद हो सकता है। डॉक्टर के अनुसार जिलेटिन युक्त खाद्य पदार्थों का सेवन इंसुलिन की मात्रा को बढ़ाने में मदद कर सकता है, जो मधुमेह के रोगियों के लिए फायदेमंद साबित हो सकता है। नाखूनों के पतलेपन, कमजोरी और बेजान हो चुके नाखूनों से छुटकारा पाने के लिए आप जिलेटिन की मदद ले सकते हैं। डॉक्टर के अनुसार जिलेटिन में पाया जाने वाला अमीनो एसिड नाखूनों के विकास में सहायक हो सकता है। साथ ही नाखूनों के छिलने, टूटने और फटने जैसी समस्याओं को भी कम करता है।
जिलेटिन दांतों के लिए भी फायदेमंद होता है। डॉक्टर के अनुसार जिलेटिन में अच्छी मात्रा में प्रोटीन होता है। प्रोटीन दांतों के लिए भी फायदेमंद हो सकता है। यह दांतों के इनेमल यानी ऊतकों को न केवल कैविटी से बल्कि सड़ने से भी और क्षतिग्रस्त होने से भी बचाता है। अनिद्रा की समस्या को दूर करने और नींद का समय बढ़ाने में जिलेटिन फायदेमंद साबित होता है। डॉक्टर के अनुसार इसमें ग्लाइसिन नामक घटक होता है। इस घटक का उपयोग अनिद्रा की समस्या को दूर करने के लिए किया जा सकता है। जिलेटिन के फायदे में पेट को स्वस्थ रखना भी शामिल है। डॉक्टर के अनुसार जिलेटिन में मौजूद टैनिक एसिड सूजन आंत्र रोग की समस्या को कम करता है। सूजन आंत्र रोग जठरांत्र संबंधी मार्ग की परत की सूजन को कम कर और दस्त व अन्य पाचन समस्याओं को दूर करता है। जिलेटिन लीवर कोशिकाओं और कार्बनिक हाइड्रोपराक्साइड यौगिक के कारण होने वाले ऑक्सीडेंट चोट से बचा सकता है। साथ ही जिलेटिन में मौजूद ग्लाइसिन अमीनो एसिड शराब से होने वाले लीवर की कुछ समस्याओं को भी कम कर सकता है। जिलेटिन त्वचा को स्वस्थ रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। डॉक्टर के अनुसार, मेडिकल रिसर्च के अनुसार जिलेटिन त्वचा की उम्र बढ़ने की गति को धीमा करने का काम करता है। दरअसल यह त्वचा पर एंटीऑक्सीडेंट गतिविधियों को बढ़ाकर एंटी एजिंग प्रभाव दिखाता है। जिलेटिन बालों के विकास और सुरक्षा के लिए फायदेमंद होता है। जिलेटिन में मौजूद अमीनो एसिड बालों के लिए अच्छा होता है। इससे बालों के झड़ने की समस्या से भी छुटकारा मिल सकता है। जठरांत्र संबंधी मार्ग की परत की सूजन को कम कर और दस्त व अन्य पाचन समस्याओं को दूर करता है। जिलेटिन लीवर कोशिकाओं और कार्बनिक हाइड्रोपराक्साइड यौगिक के कारण होने वाले ऑक्सीडेंट चोट से बचा सकता है। साथ ही जिलेटिन में मौजूद ग्लाइसिन अमीनो एसिड शराब से होने वाले लीवर की कुछ समस्याओं को भी कम कर सकता है। जिलेटिन त्वचा को स्वस्थ रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। डॉक्टर के अनुसार, मेडिकल रिसर्च के अनुसार जिलेटिन त्वचा की उम्र बढ़ने की गति को धीमा करने का काम करता है। दरअसल यह त्वचा पर एंटीऑक्सीडेंट गतिविधियों को बढ़ाकर एंटी एजिंग प्रभाव दिखाता है। जिलेटिन बालों के विकास और सुरक्षा के लिए फायदेमंद होता है। जिलेटिन में मौजूद अमीनो एसिड बालों के लिए अच्छा होता है। इससे बालों के झड़ने की समस्या से भी छुटकारा मिल सकता है और सुरक्षा के लिए फायदेमंद होता है। जिलेटिन में मौजूद अमीनो एसिड बालों के लिए अच्छा होता है। इससे बालों के झड़ने की समस्या से भी छुटकारा मिल सकता है। से भी छुटकारा मिल सकता है। है।